बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, आई होप आप लोग खैरियत से होंगे। तो लास्ट हमने वेक्टर प्रोडक्ट पढ़ा था, प्रोडक्ट ऑफ टू वेक्टर्स वाला हमारा जो टॉपिक था वो कंप्लीट हो गया है। अब हमारा इस चैप्टर का लास्ट टॉपिक है according to smart syllabus torque. Torque जैसा कि आप लोगों ने पहले पिछली क्लासेस में भी पढ़ा होगा, इसको हम देखते हैं दोबारा। और इसमें हमारा एक जिसे कहते हैं कि इम्पोर्टेंट पॉइंट वो भी आना है जो कि हमने वेक्टर प्रोडक्ट में स्किप किया था कि वेक्टर प्रोडक्ट में साइन थीटा अफेक्टिव कंपोनेंट होता है। तो इसकी हमने कोई एग्जांपल इस तरह से नहीं डिटेल में डिस्कस की थी। मैंने आपको बताया था कि आगे टॉर्क का टॉपिक आ रहा है, उसके अंदर हम ये चीज़ देखेंगे। जैसे स्केलर प्रोडक्ट में तो हमने वर्क को डिफ़ाइन किया था, वर्क को एक्सप्लेन किया था कि वर्क में एफ कॉस थीटा जो होता है वो हमारे पास अफेक्टिव कंपोनेंट होता है। अब हम इस टॉर्क में देखेंगे कि इसमें एफ साइन थीटा हमारे पास अफेक्टिव कंपोनेंट आएगा। तो स्टार्ट करते हैं जी। टॉर्क सिंपल आपको पता है इसकी डेफिनेशन हमारे पास कि जब भी हम किसी चीज़ को टर्न करते हैं, घुमाते हैं, तो उसके लिए हमारे पास एक क्वांटिटी की ज़रूरत होती है जो कि उसके घूमने में मदद देती है। उस क्वांटिटी को हम क्या कहते हैं? टॉर्क। बेसिकली इसको हम एक्सप्लेन करते हैं कि ये turning effect of a force होता है कि फोर्स का टर्निंग इफेक्ट, टर्निंग का मतलब घूमना, अफेक्ट असर। तो the turning effect of force produced in a body about an axis of rotation is called torque. अब घूमना दो तरह का होता है। एक घूमना इस तरह से होता है कि जिसमें सेंट्रल पॉइंट जो है वो चेंज होता रहता है, जैसे कि अक्सर बच्चे जो खेल रहे होते हैं वो घूम रहे होते हैं, वो जैसे जैसे घूमते जाते हैं वैसे वैसे उन उनका जो पॉइंट होता है जहाँ पे वो खड़े होते हैं वो भी चेंज होता जाता है। वो एक पॉइंट से घूमना शुरू करते हैं तो घूमते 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 किसी दूसरे पॉइंट पे पहुँच जाते हैं। उस घूमने को हम टॉर्क नहीं कहते। टॉर्क जो है हमारे पास ये बेसिकली एक फ़िक्स पॉइंट के गिर्द घूमने को हम क्या कहते हैं, वो टॉर्क कहते हैं। जिस जैसे रोटेशनल मोशन होती है, रोटेशन जो होती है, जैसे पंखा है हमारे पास, या जैसे हम किसी स्पैनर के साथ, किसी चाबी के साथ किसी नट को टाइट करते हैं तो अब हमारे पास एक्सिस ऑफ रोटेशन वो नट होता है तो वो फिक्स रहता है। तो ऐसे घूमने को हम टॉर्क कहते हैं। इसकी बहुत सिंपल सी डेफिनेशन है, the turning effect of force produced in a body about an axis of rotation is called torque. Axis of rotation क्या होता है? वो एक्सिस जिसके गिर्द रोटेशन हो। इसकी डेफिनेशन भी आगे आ रही है।
तो ये हमारे पास टॉर्क की डेफिनेशन है। एक और दूसरी डेफिनेशन भी है कि हमारे पास एक्सेलरेशन भी जो होते हैं उसमें एक तो लीनियर एक्सेलरेशन होता है जो स्ट्रेट मूविंग बॉडी के लिए होता है। जैसे कि एक बॉडी जो नॉर्मल हमारे पास सीधी जा रही है उसका जो एक्सेलरेशन होता है उसको हम लीनियर एक्सेलरेशन कहते हैं, जिसको हम ए से डिनोट करते हैं। एक हमारे पास एंगुलर एक्सेलरेशन होता है। एंगुलर एक्सेलरेशन उन बॉडीज़ का होता है जो सर्कल में घूम रही होती हैं, उनके एक्सेलरेशन को एंगुलर एक्सेलरेशन कहते हैं। तो एक और डेफिनेशन हमारे पास ये है कि a physical quantity which produce an angular acceleration in a body about axis of rotation, कि एक बॉडी जिसमें लीनियर एक्सेलरेशन है उसमें अगर वो लीनियर एक्सेलरेशन से एंगुलर एक्सेलरेशन आ जाता है किसी प्रॉपर्टी से तो वो भी टॉर्क कहते हैं। ये भी इनडायरेक्ट वही बात है कि जब एक बॉडी में एंगुलर एक्सेलरेशन आ जाएगा that means वो एंगुलर मोशन में आ गई है, वो सर्कुलर मोशन में आ गई है, तो वो टॉर्क ही है जो किसी बॉडी को सर्कल या सर्कुलर मोशन में लेके आता है एक फिक्स्ड एक्सिस ऑफ रोटेशन के साथ। तो ये जी इसकी डेफिनेशन हो गई कि इसकी जो सिंपल डेफिनेशन है, आप ये वाली डेफिनेशन इसकी प्रिपेयर करें कि the turning effect of a force produced in a body about an axis of rotation is called torque. अच्छा जी, उसके बाद इसकी एक एग्जाम्पल, एग्जाम्पल आपके सामने है, इसमें ज़रा आप अगर गौर से देखें फिगर 2.13, इसमें एक स्पैनर है जिसको हम नॉर्मल ज़बान में कहते हैं चाबी, जिससे हम किसी भी नट को ओपन भी करते हैं और जिससे हम किसी भी नट को टाइट भी कर सकते हैं। तो अब वो देखें जो ब्लैक कलर का आपको नज़र आ रहा है वो बेसिकली नट है, उसके साथ उन्होंने स्पैनर को अटैच किया है। अब जहाँ पे आपको हाथ नज़र आ रहा है वो बेसिकली वो पॉइंट है जहाँ पे आपने फोर्स लगाना है। तो जहाँ पे हाथ है वहाँ पे फोर्स लगेगी और ये जो चाबी है ये फिर सर्कल में घूमने लग जाएगी, क्योंकि नट को हम टाइट करें या नट को लूज़ करें, दोनों सूरतों में हमारे पास चाबी सर्कल में घूमती है, क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज। अच्छा, एक और छोटी सी बात लिखी हुई है और बहुत इंपॉर्टेंट बात है इसी डायग्राम के अंदर। ऊपर वाली डायग्राम में देखें लेंथ छोटी रखी हुई है और लिखा हुआ है the nut is easy to turn with the spanner, और नीचे लिखा हुआ है it is easier still if the spanner has long handle, कि अगर हमारे पास किसी स्पैनर का हैंडल लॉन्ग होता है, किसी स्पैनर की लेंथ ज़्यादा होती है, तो हमारे पास उसमें जिसे कहते हैं कि आसानी ज़्यादा होती है, या जिसमें हमारे पास लेंथ कम होती है उसमें आसानी ज़्यादा होती है। तो पहले हम इसमें <clears throat> इसके फार्मूले को स्टडी करेंगे। इसके फार्मूले को स्टडी करने के बाद मैं आपको इस बात का आंसर दूंगा कि बेसिकली जब हम किसी भी टर्निंग इफ़ेक्ट जो हमारे पास होता है, टॉर्क जब प्रोड्यूस हो रहा होता है, उसमें ये जो लेंथ होती है ये ज़्यादा हो तो फोर्स कम लगानी पड़ेगी, या ये कम हो तो फोर्स ज़्यादा, फोर्स जो है वो कम लगानी पड़ेगी। तो ये अब हम देखेंगे। ये जितने बॉयज़ हैं ये तो जानते होंगे कि जब हम गाड़ी का टायर चेंज करते हैं, टायर पंचर हो जाए तो उसमें हमारे पास फिर उस टायर को चेंज करने से पहले हम जैक से गाड़ी को ऊपर उठाते हैं, तो उस जैक का एक रॉड होता है, तो उस रॉड की लेंथ भी, उसको भी हमने घुमाना होता है क्योंकि तो उसकी लेंथ ज़्यादा या कम से हमें क्या फ़र्क पड़ता है, क्या इफ़ेक्ट पड़ता है। तो इसको आज के लेक्चर में हम इस क्वेश्चन का आंसर बड़े डिटेल से देखेंगे। तो चलें जी, इसके कुछ बेसिक डेफिनेशंस हैं उसकी तरफ चलते हैं, फिर हम इसका फार्मूला भी देखते हैं। तो दो चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं हमारे पास, ये आपको फार्मूला नज़र आ रहा है। टॉर्क का जो फार्मूला होता है वो होता है T is equal to I F. इसको वैसे टी नहीं पढ़ते, इसको पढ़ते हैं टॉ। टॉर्क का जो ये सिंबल होता है छोटा टी डाल देते हैं, और इसमें हमारे पास इसको हम पढ़ते हैं tau. Tau is equal to I F. तो इसको हम tau is equal to R F भी कहते हैं। कुछ जगहों पे आपको आर एफ लिखा हुआ मिलेगा, कुछ जगहों पे आपको आई लिखा हुआ मिलेगा। ये जो आई है ये क्या है, इसको हम कहते हैं मोमेंट आर्म, और एफ जो है ये है फोर्स। तो अब सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि ये आई मोमेंट आर्म ये क्या चीज़ है। तो ये जो मोमेंट आर्म है, अगर आप डायग्राम में देखें, आपको एक पॉइंट नज़र आ रहा है जहाँ पे हाथ है, जहाँ पे फोर्स लग रही है, एफ लिखा हुआ भी है। इससे लेके और ये जो आपके पास नट है जिसके ऊपर ओ लिखा हुआ है, इस ओ से एफ तक का जितना डिस्टेंस है, इस डिस्टेंस को हम कहते हैं, क्योंकि ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस है जिसको हम डिस्प्लेसमेंट कह देते हैं, स्ट्रेट है ना, स्ट्रेट या शॉर्टेस्ट डिस्टेंस जो होता है उसको हम क्या कहते हैं, डिस्प्लेसमेंट। तो फोर्स से लेके इस O nut axis of rotation तक जितनी भी ये डिस्प्लेसमेंट है, इसको हम नाम दे देते हैं मोमेंट आर्म का। मैं एक दफ़ा रिपीट कर रहा हूँ, इसको गौर से सुनें। मोमेंट आर्म बेसिकली हम कहते हैं फोर्स से लेके और एक्सिस ऑफ रोटेशन तक का परपेंडिकुलर डिस्टेंस, इसके लिए हम वर्ड इस्तेमाल करते हैं। असल में परपेंडिकुलर डिस्टेंस होता क्या है, वो डिस्प्लेसमेंट ही होता है, डिस्प्लेसमेंट का दूसरा नाम है। तो इसको हम कह देते हैं मोमेंट आर्म। और दूसरी चीज़ है फोर्स जो कि इधर लग रही है। अच्छा, एक और टर्म आपको इसमें सुनने को मिलेगी इस टॉपिक में, line of action of force. तो line of action of force क्या है, अगर आप इसकी ट्रांसलेशन करें उर्दू में तो लाइन ऑफ एक्शन का मतलब होता है वो लाइन जिस पे एक्शन हो रहा है, जिस पे काम हो रहा है।
और एक्शन ऑफ फोर्स जब आ जाएगा तो वो लाइन जिसके ऊपर फोर्स लग रही है उसको हम कहते हैं line of action of force. तो यहाँ पे अगर हम लाइन ड्रॉ करें line of action of force, तो वो कौन सी होगी? वो होगी ये जो फोर्स जहाँ पे आपको नज़र आ रहा है, एक एरो नज़र आ रहा होगा, ये जो फोर्स नज़र आ रहा है इसके ऊपर एरो लगा हुआ है, यहाँ पे एक लंबी सी लाइन लगा दें ऊपर से नीचे, तो वो होगी line of action of force, क्योंकि इसी लाइन पे फोर्स जो है वो क्या कर रही है, वो एक्ट कर रही है, तो इसको line of action of force कहते हैं। अच्छा जी, अब इसका फार्मूले की तरफ चलते हैं। फार्मूला आपको नज़र आ रहा है, tau is equal to I F R F. अगर हमें line of action of force को एक्सप्लेन करना पड़े, डेफिनेशन बतानी पड़े किसी को, तो क्या बताएंगे? तो ये आपके सामने इसकी डेफिनेशन लिखी हुई है, the direction in which a force act is called line of action of force. कि हमारे पास ये वो डायरेक्शन होती है जिसमें फोर्स एक्ट करती है। ठीक है, अभी हमने डायग्राम में भी एरो में देखा। अच्छा, फिर नीचे मोमेंट आर्म है जिसको हम अभी डिस्कस कर रहे थे, उसकी डेफिनेशन हम क्या लिखते हैं? हम कहते हैं the perpendicular distance between the line of action of force and the axis of rotation. दो पॉइंट्स होते हैं, एक line of action of force जहाँ फोर्स लग रही है, एक वो एक्सिस ऑफ रोटेशन जिसके गिर्द बॉडी घूम रही होती है। इन दोनों के दरमियानी डिस्टेंस को, परपेंडिकुलर डिस्टेंस को, मतलब कि डिस्प्लेसमेंट को क्या कह देते हैं हम? हम मोमेंट आर्म कह देते हैं। तो ये दोनों टर्म्स उम्मीद है आपको समझ आ गई होंगी। अच्छा, नीचे उसने बहुत एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट लिखा है जो कि शॉर्ट क्वेश्चन में भी आएगा कि if the line of action of the applied force passing through the axis of rotation, वो कहता है कि अगर फोर्स जो है वो हम उस पॉइंट पे लगाना शुरू कर दें जहाँ पे एक्सिस ऑफ रोटेशन है। फॉर एग्जांपल नट है, उसको हमने ओपन करना है, तो वो जो नट है वो एक्सिस ऑफ रोटेशन है, हम उसी के ऊपर एक फोर्स लगाना शुरू कर दें और line of action of force उसी पॉइंट से पास करे एक्सिस ऑफ रोटेशन से, तो मोमेंट आर्म ज़ीरो हो जाएगा। ये कॉमन सेंस की बात है कि मोमेंट आर्म होता क्या है। मोमेंट आर्म होता है line of action of force और एक्सिस ऑफ रोटेशन के दरमियान का फासला। इस बात को बहुत गौर से सुनना है आपने। मोमेंट ऑफ मोमेंट आर्म होता है line of action of force और एक्सिस ऑफ रोटेशन के दरमियान का फासला। जब हम फोर्स को एक्सिस ऑफ रोटेशन पे ले जाएंगे और जब फोर्स को हम एक्सिस ऑफ रोटेशन पे ले जाएंगे तो उस वक्त हमारे पास मोमेंट आर्म के लिए तो जगह ही नहीं बचेगी, क्योंकि वही एक्सिस ऑफ रोटेशन होगा, वहीं पे line of action of force होगा, तो उसके दरमियान कोई डिस्टेंस ही नहीं होगा, तो वो हमारे पास उसमें मोमेंट आर्म ज़ीरो हो जाएगा। और मोमेंट आर्म ज़ीरो होता है तो टॉर्क ज़ीरो होता है। इससे रिलेटेड कुछ फ़नी जिसे कहते हैं कि हमारे पास वो टास्क होते हैं जो कि हम कर सकते हैं। उनमें से एक टास्क मैं आपको बता देता हूँ। आपने ये जो कमरे का दरवाज़ा होता है, इस दरवाज़े के दोनों तरफ अपने पाँव रखने हैं। दरवाज़े का जो जिसे कहते हैं कि जहाँ पे दरवाज़ा स्टार्ट हो रहा होता है, हैंडल जहाँ लगा होता है, उस साइड पे आपने खड़े हो जाना है। आपने दरवाज़े के दोनों साइड पे अपने पाँव रख देने और अपना नाक जो है वो आपने दरवाज़े की जो साइड है उस पर रख देना है। और उसके बाद आपने कोशिश करना है कि आप अपने पंजों पे खड़े हों, मतलब कि अपनी एड़ियों को ऊपर उठाने की कोशिश करनी है। तो क्या आप कर सकते हैं या नहीं कर सकते, ये आप लोगों ने ट्राई करना है और फिर मुझे बताना है। ये आपके बुक में भी एक साइड इन्फॉर्मेशन में ये इसकी डायग्राम है और ये कैसे करना है, चले मैं इसकी पिक्चर भी आप लोगों को भेज दूंगा। आपने वो देख के उसको ट्राई करना है और फिर मुझे बताना है कि क्या ऐसा होता है या नहीं होता। अच्छा जी, अब उस इम्पोर्टेंट पॉइंट की तरफ चलते हैं जो मैंने आपको बताया था कि हमारे पास बेसिकली फोर्स का कौन सा कंपोनेंट इफेक्टिव होगा, क्योंकि आपको पता है टॉर्क जो है ये वेक्टर प्रोडक्ट है। टॉर्क में अभी हमने दो चीज़ें पढ़ी, एक था मोमेंट आर्म, एक था फोर्स। आपको पता है फोर्स वेक्टर क्वांटिटी होती है, मोमेंट आर्म भी परपेंडिकुलर डिस्टेंस है, जिसको हम क्या कहते हैं, परपेंडिकुलर डिस्टेंस, उसको हम कहते हैं डिस्प्लेसमेंट, तो वो भी वेक्टर होता है। तो फोर्स और परपेंडिकुलर डिस्टेंस जो मोमेंट आर्म है, दोनों वेक्टर क्वांटिटीज हैं और मिला के टॉर्क बनता है। टॉर्क भी वेक्टर क्वांटिटी है, इसकी डायरेक्शन होती है क्लॉकवाइज या फिर एंटी क्लॉकवाइज। और जब तक आप किसी को बताएंगे नहीं क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज का, तो उसको समझ में नहीं आएगी। That means कि ये वेक्टर क्वांटिटी है। अब एक नट है, नट को ओपन करना है तो आप उसको बताएंगे कि अगर आपने नट को ओपन करना है तो आप इसको एंटी क्लॉकवाइज टॉर्क देंगे तो ये ओपन होगा, और जब इसको आपने क्लोज़ करना है, नट को टाइट करना है, तो आप इसको क्लॉकवाइज टॉर्क देंगे तो ये बंद होगा। तो ये बताना पड़ेगा आपको साथ, क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज। और जब डायरेक्शन बतानी पड़ जाए, that means कि वो क्वांटिटी कौन सी है, वो वेक्टर क्वांटिटी है। ओके जी, तो अब हम देखते हैं torque on a rigid body. सबसे पहले तो रिजिड बॉडी क्या होती है। रिजिड का मतलब होता है ठोस। एक ठोस बॉडी जो है वो रिजिड बॉडी होती है, लेकिन इसकी प्रॉपर हमने डेफिनेशन भी रख दी है ताकि अगर रिजिड बॉडी को डिफ़ाइन करना पड़ जाए तो हम कर सकें। हम कहते हैं कि जी ऐसी बॉडी जिसके ऊपर हम दो पॉइंट्स पे निशान लगा लें, दो पॉइंट्स, फिर हम उस पर फोर्स लगाएं और वो जो दो पॉइंट्स हैं उनके दरमियान का डिस्टेंस जो है वो क्या रहे, कांस्टेंट रहे, तो वो बॉडी रिजिड है। मैं एक दफ़ा इसको रिपीट कर रहा हूँ, गौर से सुनें कि हमारे पास एक बॉडी है, हम उसके दो पॉइंट्स पे निशान लगा देते हैं, फिर हम उस पर फोर्स अप्लाई करते हैं और फोर्स अप्लाई करने से भी उसके जो दो पॉइंट्स हैं उनके दरमियान डिस्टेंस कम नहीं होता, that means कि वो कौन सी क्वांटिटी है, वो वो कौन सी बॉडी है, वो रिजिड बॉडी है। अब इसकी मैं अगर आपको एग्जांपल दूँ, अब एक है कपड़ा, कपड़े पे आप दो पॉइंट्स पे निशान लगा लें, उसके बाद आप उस पर फोर्स लगाएं तो कपड़ा तो इकट्ठा हो जाता है। आपने जो दो पॉइंट्स लगाए थे उनके दरमियान जो डिस्टेंस है वो कम हो गया, that means वो कपड़ा रिजिड बॉडी नहीं है। फिर आपके पास एक पेन है, आप अपने पेन जो आपके पास है इसके ऊपर दो पॉइंट्स लगा दें, फिर इसको उठा के नीचे मारें, फिर इसको दीवार में मारें, उठाएंगे तो वो पेन जो है वो फोल्ड नहीं होगा, वो फोल्ड नहीं होगा तो that means उसके दो पॉइंट्स जो हैं वो वहीं रहेंगे अपनी जगह पे और उनके दरमियान डिस्टेंस भी कांस्टेंट रहेगा, that means वो रिजिड बॉडी है। ओके जी, तो इसकी डेफिनेशन जो है हमारे पास वो है the if the distance between any two points of a body remains constant by applying a force, कि जब हम फोर्स अप्लाई करते हैं और जो डिस्टेंस होता है किसी भी दो पॉइंट्स का किसी बॉडी पे वो कांस्टेंट रहता है, that means कि वो हमारे पास कौन सी बॉडी है, वो रिजिड बॉडी है। अच्छा जी, अब आपके पास ये एक डायग्राम है, इसको ज़रा आप गौर से देखें। अब इसमें एक पी पॉइंट है जहाँ पे फोर्स लग रही है, फोर्स आपको नज़र आ रही है, फोर्स का एंगल जो बन रहा है एक्स एक्सिस से वो थीटा बन रहा है, तो फोर्स का जो एक्स एक्सिस से थीटा बन एंगल बन रहा है वो थीटा है। अब इसके अगर हम दो कंपोनेंट्स करें तो एक component along X axis F cos theta होगा, जो कि इसने ऊपर भी लिख दिया एफ कॉस थीटा, इस तरह से नीचे एक्स एक्सिस पे भी इसको हम लिख सकते हैं, ये हम डिटेल से देख चुके हैं। तो दूसरा जो वाई एक्सिस पे इसका प्रोजेक्शन पड़ रहा है वो हमारे पास कौन सा है, एफ साइन थीटा। अब एक एफ साइन थीटा है, एक एफ कॉस थीटा है। एफ कॉस थीटा की डायरेक्शन वही है जो कि आर की डायरेक्शन है। अब देखें लास्ट उसमें उसने आई लिखा था मोमेंट आर्म को, अब आर से डिनोट कर रहा है। असल में मोमेंट आर्म को हम आर से डिनोट करते हैं, आपने भी इसको आर से डिनोट करना है, आई नहीं लिखना, क्योंकि आई जो है वो हमारे पास मोमेंट ऑफ इनर्शिया होता है, जो कि हम आगे पढ़ेंगे एक चैप्टर में। तो आपने मोमेंट आर्म को आर से डिनोट करना है। अच्छा जी, इसमें अब आपके पास जिसे कहते हैं कि ओ पॉइंट से लेके पी पॉइंट तक का जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस है इसको हमने आर कह दिया, मोमेंट आर्म कह दिया। और पी पॉइंट पे लग रही है फोर्स, जिसके हमने क्या कर दिए, दो कंपोनेंट्स कर दिए, एफ साइन थीटा और एफ कॉस थीटा। अब जब हम इसको घुमाएंगे about axis of rotation, axis of rotation O point है, तो ओ के गिर्द जब ये घूमेगा तो ये आगे की तरफ नहीं जाएगा, ये बॉडी फिक्स रहेगी और ये ऊपर, ये इसी पॉइंट पे घूमती रहेगी, यहीं पे इस ओ के अलोंग ये क्या करती रहेगी, घूमती रहेगी। तो जब ये घूमेगी इसका मतलब है ये ऊपर की तरफ जाएगी, ये ऊपर की तरफ जाएगी तो घूमेगी ना। जैसे आपके पास बॉल पॉइंट होता है, आप उसकी एक साइड को होल्ड कर लें और दूसरी साइड को जब आप मूव करेंगे घुमाने के लिए तो वो ऊपर की तरफ मूव करेंगे और वो घूमने लग जाएगी बॉडी।
या नीचे की तरफ मूव करेंगे, दोनों कर सकते हैं। तो अब आप इसमें देखें कि जब इस बॉडी को आप घुमाएंगे, ये ऊपर की तरफ जाएगी तो ये एफ साइन थीटा की तरफ जाएगी, ये एफ साइन थीटा की तरफ जाके और ये घूमेगी। That means फिर अफेक्टिव कंपोनेंट कौन सा हुआ इसका, एफ साइन थीटा होगा, क्योंकि अगर इसका affective component F cos theta होता तो फिर ये बॉडी ऊपर जाने के बजाय आगे की तरफ जाती, क्योंकि एफ कॉस थीटा की डायरेक्शन तो स्ट्रेट है, आगे की तरफ है। तो यहाँ से हमें ये बात क्लियर हुई कि टॉर्क में फोर्स का कौन सा कंपोनेंट इफेक्टिव होता है, वो होता है जी एफ साइन थीटा। और यही बात हमने कही थी वेक्टर प्रोडक्ट में कि क्रॉस प्रोडक्ट या वेक्टर प्रोडक्ट में हमेशा इफेक्टिव कंपोनेंट कौन सा होगा, साइन थीटा। और ये आपने आंखें बंद करके किसी भी क्रॉस प्रोडक्ट में हमेशा क्या लगा देना है, वो आपने साइन थीटा लगा देना है इफेक्टिव कंपोनेंट। <clears throat> उसकी डिटेल हमने इस जिसे कहते हैं कि टॉपिक में देख भी ली। तो अब वही टॉप, वही फार्मूला जिसको हमने T is equal to R F कहा था, आर क्रॉस एफ कहा था, वो थोड़ा सा चेंज हो जाएगा। अब हम उसमें एफ की जगह लिख देंगे एफ साइन थीटा, आपको नज़र आ रहा होगा एफ साइन थीटा और साथ आर, तो टा is equal to हो जाएगा आर एफ साइन थीटा। समझ में आ गई बात? तो ये हमारे पास एक इंपॉर्टेंट चीज़ थी कि इसमें इफेक्टिव कंपोनेंट कौन सा होता है। और साथ एक और चीज़, आर एफ साइन थीटा से हमारे हमारे पास इसकी मैग्नीट्यूड पता चलेगी, और क्योंकि ये वेक्टर प्रोडक्ट है तो हमें साथ क्या लगाना है, एक हमें इसके साथ लगाना है एक यूनिट वेक्टर, और वो यूनिट वेक्टर हम लगाते हैं एन कैप। तो tau is equal to R F sine theta N cap हो जाएगा इसका पूरा फार्मूला। और एन कैप की डायरेक्शन हम कैसे फाइंड करेंगे, वो हम करेंगे राइट हैंड रूल से। राइट हैंड रूल आपको याद होगा, वेक्टर प्रोडक्ट में हमने देखा था कि फर्स्ट वेक्टर से दूसरे वेक्टर की तरफ हम क्या करते हैं, फिंगर्स को कर्ल करते हैं, तो जो थंब होता है स्ट्रेट वो डायरेक्शन देता है किस चीज़ की, वो वेक्टर क्वांटिटी की डायरेक्शन देता है। तो यहाँ पे फर्स्ट वेक्टर are है, सेकंड वेक्टर फोर्स है। तो किसी भी पॉइंट पे आपने टार्क की डायरेक्शन फाइंड करनी होगी तो आप आर से एफ की तरफ अपनी फिंगर को क्या करेंगे, कर्ल करेंगे, तो आपको टॉर्क की डायरेक्शन मिल जाएगी। ओके जी, इन the end इसमें, अच्छा इसमें अब क्योंकि आर भी वेक्टर क्वांटिटी है तो उसने दूसरी डायग्राम के अंदर आर के भी कंपोनेंट्स किए हैं। तो अब अगर आप आर के कंपोनेंट्स करेंगे कॉस थीटा और आर साइन थीटा और फोर्स को वैसे ही रहने देंगे तो आप देखेंगे कि आर का भी साइन थीटा जो है वो यहाँ पे इफेक्टिव होता है, आर कॉस थीटा इफेक्टिव नहीं होता, क्योंकि जो बॉडी मूव करती है वो आर साइन थीटा की तरफ मूव करती है। तो उसने इस तरह से भी लिख दिया है इसको कि tau is equal to R sine theta into F. तो आप इस फार्मूले को इस तरह से भी लिख सकते हैं, R sine theta into F, तो वो भी आर एफ साइन थीटा बन जाएगा, ठीक है। लेकिन आप क्या नाम है अपने लॉन्ग क्वेश्चन के अंदर इनमें से एक लिख देंगे तो वो एनफ हो जाएगा, दोनों लिख देंगे तो ज़्यादा बेहतर है।
अच्छा जी, अब इसमें एंड पे यूनिट जो होता है टॉर्क का वो होता है न्यूटन मीटर। टॉर्क का जो यूनिट होता है वो क्या होता है? वो न्यूटन मीटर होता है, क्योंकि tau is equal to R F होता है, आर वो डिस्प्लेसमेंट है, मोमेंट आर्म है, वो मीटर में होता है और फोर्स न्यूटन में होती है, तो इसका यूनिट हो गया न्यूटन मीटर। फिर नीचे इसकी डायमेंशन दी हुई हैं। डायमेंशंस कैसे निकलती हैं ये वैसे हम डिस्कस करेंगे क्लास में डिटेल से। ये डायमेंशंस आती हैं, पहले हम बेस क्वांटिटी में जिसे कहते हैं कि चेंज करते हैं। जैसे न्यूटन है तो न्यूटन बेसिकली होता है kilogram metre per second square, तो फिर किलोग्राम जो है वो मैस है, तो इसलिए डायमेंशन में पहले नीचे मैस लिख दिया है, फिर किलोग्राम मीटर और एक मीटर दो मीटर हो गया तो मीटर स्क्वायर है तो लेंथ स्क्वायर हो जाएगा, और टी जो है वो टाइम है जहाँ सेकंड आएगा। ये खैर क्लास में हम डायमेंशन डिस्कस करेंगे डिटेल से। ठीक हो गया। फिर इस टॉपिक का लास्ट पॉइंट कि हमारे पास जो टॉर्क है इसकी दो डायरेक्शंस होती हैं, इसको हम क्लॉकवाइज भी रोटेट कर सकते हैं, एंटी क्लॉकवाइज भी किसी बॉडी को रोटेट कर सकते हैं। तो लेकिन हमने एक कन्वेंशन ली हुई है कि anti clockwise torque is taken as positive. हमें पता है कि जब डायरेक्शन अपोजिट होती है तो नेगेटिव साइन आता है। अब क्लॉकवाइज टॉर्क होता है और एंटी क्लॉकवाइज किसके साथ नेगेटिव साइन लगाना है, तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हमने क्या किया, एंटी क्लॉकवाइज टॉर्क को पॉजिटिव रख लिया कि वो हमेशा पॉजिटिव होगा और जो क्लॉकवाइज होगा वो हमेशा नेगेटिव होगा। तो इसकी कोई जिसे कहते हैं लॉजिक नहीं है। ये जब शुरू से स्टार्ट किया था कन्वेंशन यही रख दी थी, रिवायत यही कायम हो गई थी कि जब भी एंटी क्लॉकवाइज टार्क लेना है वो पॉजिटिव लेंगे और क्लॉकवाइज जो होगा वो नेगेटिव होगा। तो ये हमारे पास तब से फिर ये चला आ रहा है लिटरेचर के अंदर। तो ये टॉर्क का टॉपिक था। आज का लेक्चर यहीं तक। Thank you जी, अल्लाह हाफ़िज़।